हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आई होप आप सब अच्छे और अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। अभी की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जनरल प्रमोशन के मार्कशीट के बारे में और दूसरी बात कितने मार्क्स दिए जाएंगे। सबसे पहले ये बात रखिए कि जनरल प्रमोशन आपके कंफर्म हो चुके हैं। बोर्ड, बिहार बोर्ड ऐसे भी आपको पता है कि कभी भी अनाउंसमेंट नहीं करती है कुछ भी चीज़। पिछले साल भी बोर्ड ने सडनली बोला था कि आपको जनरल प्रमोशन दिया जाएगा, ना ही ट्वेल्थ के स्क्रूटनी के रिजल्ट बोल के दिया जाता है, ना ही टेंथ के स्क्रूटनी के रिजल्ट और ना ही किसी भी तरह की इन्फॉर्मेशन बोर्ड केवल और केवल रिजल्ट के टाइम इन्फॉर्मेशन देती है। उसके बाद बिहार बोर्ड की एक खासियत है कि वो कभी रिजल्ट का या किसी भी तरह की इन्फॉर्मेशन नहीं देती है, जिस कारण से बच्चे को काफ़ी हद तक परेशानी उठाना पड़ता है। अभी बात करें जनरल प्रमोशन के बारे में, तो जनरल प्रमोशन आपको मिलना तय हो गया है, क्योंकि आपको पता है कि बिहार में जो अब लॉकडाउन है वो आगे बढ़ा दिया गया। और दूसरी बात है कि कोरोना की पीक अभी आई नहीं है, जबकि सरकार के द्वारा आंकड़े लगभग में छिपाए जा रहे हैं कि आने बाकी है। तो एग्जामिनेशन तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप लोगों को पता है, आप लोग लास्ट तक वीडियो को देखिएगा, एक वीडियो मैं इंक्लूड कर दूंगा। आप लोगों ने अगर वो वीडियो देख लिया होगा देख लिया होगा, वो हिंदुस्तानी भाव का एक वीडियो मैं फिर से अपलोड उसे कर दूंगा। वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा जगह पर अब मांग उठने लगी है कि बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र एवं दिल्ली, इन पांच राज्यों में विशेष करके एग्जामिनेशन जो है वो सारे कैंसिल करा दिए जाएँ, क्योंकि बच्चों की ज़िंदगी से खिलवाड़ ना किया जाए। और जैसे ही आपको पता है कि मई में लॉकडाउन ख़त्म होंगे, देन जून में अभी part one, part two and part three यानी B S C, B com, B A यानी ग्रेजुएशन you जी जिसे हम लोग कहते हैं, उसके एग्जामिनेशन अभी पेंडिंग में पड़े हुए हैं, उनके एग्जामिनेशन होने हैं। उसके बाद एग्जाम आपके स्कूल में आपके एग्जामिनेशन से पहले एडमिशन की प्रक्रिया चालू करानी है, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी अगर एग्जामिनेशन आप लोगों को लिया जाता है। तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर ये सोचा कीजिए कि वीडियो को शेयर कर दें ताकि वीडियो अच्छे पदाधिकारियों तक पहुँचे और उन्हें सच में लगे। तो अब बात करते हैं जनरल प्रमोशन की। तो बात जनरल प्रमोशन आपको तीन विषयों में देना होगा। ऐसे पिछले बार से दो विषयों में दिया जाता था, लेकिन कुछ छात्र ऐसे थे जिन्होंने तीन तीन विषयों में इस बार कराए थे तो उनके हो जाएंगे। पिछले बार नौ नंबर तक दिए गए थे, यानी एक सब्जेक्ट में अगर आप कहीं से नौ नंबर से फेल हैं तो आपको वहाँ से पास करा दिया जाता है। तो उम्मीद किया जाता है कि इस सब इस बार कम से कम ग्यारह नंबर, ग्यारह नहीं तो दस नंबर तक दिया जाए एक सब्जेक्ट में। और इस बार तीन सब्जेक्ट में छात्रों की मांग है कि उन्हें ये लाभ मिले। तीन सब्जेक्ट में मिलने के कारण अर्थात जो छात्र तीस नंबर से फेल हैं उन्हें पास कर दिया जाए और बोर्ड इसकी घोषणा जल्दी से जल्दी कर दे। एग्जामिनेशन तो नहीं लेने चाहिए, क्योंकि आपको मैं बता दूं कि सी बी एस ई जैसे बोर्ड आपके अपने एग्जाम कैंसिल कर चुके हैं, चाहे वो सी बी एस ई हो या दिल्ली बोर्ड हो या महाराष्ट्र बोर्ड हो, और हाल ही फिलहाल मध्य प्रदेश बोर्ड ने भी अपना एग्जामिनेशन कैंसिल कर दिया। तो एग्जामिनेशन कैंसिल ही लास्ट ऑप्शन बचता है सरकार के पास, अन्यथा बच्चों की ज़िंदगी से खिलवाड़ करना नहीं होगा। और आप लोग भी जरा उम्मीद किया कीजिए और हो सके तो ट्वीट किया कीजिए कि एग्जाम कैंसिल करके जल्दी से रिजल्ट दे दें, क्योंकि रिजल्ट जितना जल्दी आ जाएगा, रिजल्ट सबसे बड़ी प्रक्रिया होती है रिजल्ट की। अगर रिजल्ट जल्दी आएगा तो ही आप लोग एडमिशन की प्रक्रिया को जल्दी से संपन्न करा पाएंगे। तो रिजल्ट जल्दी से बोर्ड के द्वारा मांग की जाती है कि जनरल प्रमोशन देकर रिजल्ट जल्दी से दे दिया जाए। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों के लिए जानकारी फुल होगी। और यह सुनना में आ रहा है कि जनरल प्रमोशन आपको बहुत जल्दी दे दिया जाएगा। रिजल्ट की तैयारी की प्रक्रिया चल रही है। उम्मीद करता हूँ रिजल्ट आप लोगों को जल्दी से जल्दी मिल जाए। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, दिन आपका शुभ हो, धन्यवाद।